नमस्कार किसान साथियों, आज आपको माइकोराइजा जो कि डॉक्टर कृष्ण चंद्रा जी का एक ऐसा ब्रह्मास्त्र किसानों के लिए जो दिया, इसका एक ही उपयोग किसान भाई नहीं कर सकते, इसको कई तरीके से खेत में देने के तरीके हैं। आज आपको माइकोराइजा जो डॉक्टर कृष्ण चंद्रा जी ने बनाया, उनका यही कहना है कि आप बाज़ार से कोई भी चीज़ जो बायो प्रोडक्ट न खरीद के आप ऐसे प्रोडक्टों का उपयोग करें जो एक बार ही आपको किसान सेवक से खरीद कर आपके खेत में इसको केवल गुड़ और घरेलू उत्पाद के माध्यम से इसको मल्टीप्लाई करके खेती के खर्चे को कम किया जा सकता है। आज हम बनाने जा रहे हैं हमारे फार्म पर वर्मी कंपोस्ट को वैम कैसे मिलाएँ। वैसे डॉक्टर कृष्ण चंद्रा जी ने वीडियो में बताया 200 लीटर वैम बनाने के लिए 2 किलो गुड़ की आवश्यकता होती है और वैम का प्रयोग, माइकोराइजा का प्रयोग हर किसान को पता है क्या लाभ है। लाभ गिनाने की आपको आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप बाज़ार से भी एक बार केवल मल्टीप्लाई होने वाला माइकोराइजा खरीदते हैं। पर डॉक्टर कृष्ण चंद्रा जी ने जो वैम बनाया, माइकोराइजा बनाया, ये आप पूरी ज़िंदगी मल्टीप्लाई कर सकते हैं केवल गुड़ के माध्यम से। तो हम आपको बचाना चाहेंगे आपके रासायनिक खर्चे को जो आप दुकानों पर दिया करते हैं। आज हम फार्म पर एक नया तरीका आपके लिए लेके आए हैं। कई किसान भाई कहते हैं हम टंकी नहीं ले सकते, खेत दूर है, 200 लीटर पानी भरना मुश्किल हो जाता है, हमारे पास वर्मी बेड की इकाई है, हम वर्मी कंपोस्ट खेत में डालते हैं। तो वैम को वर्मी कंपोस्ट में मिक्स करके थोड़ा सा गुड़ मिला के एक हफ्ते तक इसको छोड़ दें। जैसे कि अब हम प्रक्रिया चालू करने जा रहे हैं। अंकल जी से मैं निवेदन करूंगा, जो हाथ में गैलन है वो इस 40 किलो वर्मी कंपोस्ट में 2 से 3 लीटर मिला लें। मिलाते जाएं आप किसान भाइयों, आप देखते जाइए। अंकल जी सरकारी नौकरी से रिटायर होके अपने पुश्तैनी काम खेती में, और वो भी पूर्णतया जैविक की ओर आते हुए माइकोराइजा को एक नई दिशा दे रहे हैं। माइकोराइजा से एक नया उत्पाद बना रहे हैं। इनका खेत ट्यूबवेल से दूर है, पानी की टंकी वहाँ रख नहीं सकते। रूफ गार्डनिंग है, यानी कि छत पे ये गार्डनिंग करते हैं, घर के आगे कुछ गमले हैं। तो ये हर बार कहते हैं कि आप मुझे वर्मी कंपोस्ट दीजिए, तो मैंने इनको एक नया आइडिया दे दिया। वर्मी कंपोस्ट के अंदर ही माइकोराइजा मिला दिया जाए, ताकि माइकोराइजा के बैक्टीरिया जैसे ही ज़मीन में जाके ज़मीन की उर्वरता को बढ़ाने में सहायक है, फसल की जड़ों को बढ़ाने में सहायक है। तो जो बैक्टीरिया अपना भोजन करके खेत में जड़ बढ़ाने का काम करते हैं, वही माइकोराइजा इस वर्मी कंपोस्ट खाद की गुणवत्ता में और सुधार लाएगा। आप इस प्रकार, जैसे कि अंकल जी सामने बैठे आपको अपने हाथों से माइकोराइजा मिलाकर बता रहे हैं, किसान भाई जो खेत में टंकी नहीं लगा सकते, बार बार पानी भरने की दिक्कत से छुटकारा चाहिए, और अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट इकाई है और उसे आप खेत में देते हैं तो माइकोराइजा मिलाकर इस प्रकार मिश्रण करके सात दिन इसको ढेरी बनाकर छाया में बारदान डाल के ढक के रखें। उसके बाद इसमें उचित नमी रखते हुए खेत की सिंचाई से पहले आप खेत में इस वर्मी कंपोस्ट खाद को दें, जिससे माइकोराइजा आपके खेत में जैसे जाएगा, अंदर खेत में आपके वो काम करना शुरू कर देगा। अगर आपको माइकोराइजा चाहिए, आप दुकान से न खरीद के, जो कि दुकान वाले कहते हैं कि आपको अगली बार फसल लगाने पर नया खरीदना पड़ेगा, मेरा आपसे निवेदन, माइकोराइजा ट्राइकोडर्मा कृष्ण चंद्रा जी ने जो बनाया है, इसको मल्टीप्लाई आप ज़िंदगी भर कर सकते हैं। केवल एक ही बार किसान सेवक से आपको खरीदना है। कैसा लगा वैम का नया प्रयोग? वीडियो को औरों तक भेजिए ताकि वो भी इस तरह की पद्धति का लाभ ले सके। धन्यवाद।